Saving an Excel file. इस लेसन में आप सीखेंगे कि
सेव और सेव एज की कमांड्स को किस तरह इस्तेमाल करते हैं।
एक्सेल 97 टू 2003 की कंपैटिबल फ़ाइल किस तरह सेव करते हैं।
एक्सेल वर्कबुक को पीडीएफ में कैसे सेव करते हैं?
Saving workbooks. जब आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में एक नई वर्कबुक बनाते हैं तो आपको इसे सेव और बाद में उसे एक्सेस भी करना आना चाहिए।
एक्सेल में आप अपने वर्कबुक डॉक्यूमेंट को कई मुख्तलिफ फॉर्मेट्स में सेव कर सकते हैं।
To use the save as command. Save as command से आप फ़ाइल का नाम और उसकी लोकेशन का इंतखाब करते हैं।
आप इस कमांड को तब इस्तेमाल करते हैं जब आप फ़ाइल को पहली बार सेव कर रहे हों या आप अपनी फ़ाइल को एक्सेल की किसी दूसरी वर्जन में सेव करना चाहते हों, जबकि आपकी ओरिजिनल फ़ाइल भी अपनी जगह सेव रहे।
फ़ाइल टैब पर क्लिक करें।
सेव एज को मुंतखब करें।
आपके सामने सेव एज डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा।
जहाँ आपने फ़ाइल को सेव करना हो, उस लोकेशन का इंतखाब करें।
वर्कबुक का नाम दें और सेव पर क्लिक करें।
अगर आप विंडोज़ 7 इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपकी फाइल्स बाय डिफ़ॉल्ट आपकी डॉक्यूमेंट लाइब्रेरी में सेव होती हैं।
जबकि विंडोज़ की दूसरी कई वर्जन्स में फाइल्स बाय डिफ़ॉल्ट आपके माय डॉक्यूमेंट्स के फोल्डर में सेव होती हैं।
To use the save command, quick access tool bar से सेव पर क्लिक करें।
आपकी वर्कबुक उसी करंट लोकेशन पर सेव हो जाएगी, उसी नाम से।
अगर आप फ़ाइल को पहली बार यानी नई फ़ाइल सेव कर रहे हो तो सेव एज डायलॉग बॉक्स खुद ब खुद आपके सामने खुल जाता है।
To use auto recover.
Microsoft Excel आपकी फाइल्स को ऑटोमेटिकली एक टेम्पररी फोल्डर में सेव करता है। अगर एक्सेल पर काम करने के दौरान आप अपनी फ़ाइल को सेव करना भूल जाएँ या खुदा न खास्ता एक्सेल सॉफ्टवेयर क्रैश हो जाए तो आप एक्सेल की बनाई गई ऑटो सेव फ़ाइल के ज़रिए अपनी फ़ाइल को रिकवर कर सकते हैं।
ऐसी वर्कबुक खोलें जिसे सेव किए बगैर क्लोज किया गया हो।
बैक स्टेज व्यू में इन्फो पर क्लिक करें।
अगर एक्सेल ने आपकी फ़ाइल ऑटो सेव की होगी तो उसकी मुख्तलिफ़ वर्जन आपको वर्जन्स की ऑप्शन के अंदर नज़र आ रही होंगी।
इनमें से किसी एक को खोलें, आपकी वर्कबुक के रिबन के नीचे पीले रंग का एक कॉशन नोट नजर आने लगेगा जिस पर रिस्टोर का बटन होगा।
अपनी एक्सेल फाइल को रिकवर करने के लिए इस रिस्टोर बटन को क्लिक करके ओके करें।
बाय डिफॉल्ट एक्सेल हर फाइल को 10 मिनट बाद ऑटो सेव करता रहता है।
लेकिन अगर आप अपनी वर्कबुक को 10 मिनट से पहले बंद कर दें तो ये ऑटो सेव नहीं होगी और आप इस फाइल को रिकवर नहीं कर सकते।
To save as an Excel 97 to 2003 workbook. बाज़ औक़ात आपको ऐसी वर्कबुक पर काम करना पड़ सकता है जो एक्सेल की पुरानी वर्जन्स में बनी हो, मसलन एक्सेल 2003 या एक्सेल 2000 वगैरह।
इस किस्म की वर्कबुक सिर्फ कंपैटिबिलिटी मोड में ओपन हो सकती है।
कंपैटिबिलिटी मोड असल में तमाम नए और एडवांस्ड फीचर्स को डिसेबल कर देता है और उन बेसिक फीचर्स को एनेबल कर देता है जो सिर्फ किसी वर्कबुक को बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं।
मिसाल के तौर पर अगर आप कोई ऐसी वर्कबुक खोलें जो एक्सेल 2003 में बनी हुई हो तो आप सिर्फ वही टैब्स और कमांड्स इस्तेमाल कर सकते हैं जो एक्सेल 2003 में हैं।
अगर आप ऐसे एनवायरनमेंट में काम कर रहे हैं जहां बाकी लोग पुराने वर्जन में काम करते हैं तो ये सबसे बेहतर है कि आप वर्कबुक को एक्सेल के पुराने वर्जन में सेव करें ताकि इस वर्कबुक की फाइल एक्सटेंशन तब्दील ना हो और वर्कशीट तमाम लोग आसानी से एक्सेस कर सकें।
टू कन्वर्ट अ वर्कबुक, अगर आप एक्सेल 2010 के तमाम फीचर्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं
तो आप अपनी वर्कबुक को माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 के फाइल फॉर्मेट डॉट XLSX में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ ये बात याद रखें कि इस प्रोसेस से आपकी वर्कबुक के लेआउट में चंद तब्दीलियां आ सकती हैं।
फाइल टैब पर क्लिक करें और बैक स्टेज व्यू को एक्सेस करें।
सेव एज कमांड को ढूंढें और सिलेक्ट करें।
आपके सामने सेव एज का डायलॉग बॉक्स जाहिर होगा। लोकेशन को सिलेक्ट करें जहां आपने अपनी फाइल सेव करनी है। फाइल का नाम दें और सेव को क्लिक कर दें।
सेव एज टाइप में से एक्सेल 97 टू 2003 वर्कबुक को क्लिक करें।
आपकी वर्कबुक पुरानी फाइल टाइप के साथ सेव हो जाएगी।
To save as a PDF.
अपनी वर्कबुक को एडोबी एक्रोबैट डॉक्यूमेंट की फाइल में सेव करना पीडीएफ फाइल सेव करना कहलाता है।
ये ख़ास तौर पर उस वक्त बहुत फ़ायदेमंद होता है जब आप किसी ऐसे यूज़र से अपनी एक्सेल फाइल शेयर करें जिसके पास एक्सेल ना हो और आप उन्हें सिर्फ पढ़ने के लिए वर्कशीट देना चाहते हों और ये चाहते हों कि वो इस वर्कबुक में कुछ एडिट ना कर सकें।
फाइल टैब पर जाएं, सेव एज को सिलेक्ट करें।
Save as drop down menu से पीडीएफ की ऑप्शन सेलेक्ट करें।
अपने कंप्यूटर में लोकेशन का इंतखाब करें जहां आपने पीडीएफ फाइल सेव करनी हो।
अब पीडीएफ फाइल का नाम दें और सेव बटन पर क्लिक करें।
बाय डिफॉल्ट एक्सेल सिर्फ उसी वर्कशीट को पीडीएफ में कन्वर्ट करता है जिस पर आप काम कर रहे हों।
अगर आपने अपनी वर्कबुक की तमाम वर्कशीट्स को पीडीएफ में सेव करना हो तो फाइल सेव करते हुए ऑप्शंस के बटन को क्लिक करें। ऑप्शन डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा।
इस डायलॉग बॉक्स से इंटायर वर्कबुक की ऑप्शन सिलेक्ट करके ओके करें।